अफसोस है कि किसी ने उसकी स्टिंग बनाने की कोशिश की। वो हमारे प्रेरणा के स्रोत हैं। आज जो मैं जीत के आई हूँ, kejriwal जी और मनीष सिसोदिया जी, सत्येंद्र जैन जी की जो नीतियाँ रही, स्वास्थ्य की रही, शिक्षा की रही, लोगों ने उसको सराहा है। पूरे गद्दे फाड़ के, दीवारें तोड़ के पूरी छानबीन कर ली और कुछ नहीं मिला। भव्य स्कूल का एक निर्माण हुआ जिससे कि हमारे क्षेत्र के लोग भी बहुत प्रभावित हैं। तो राजनीति से हट कर के उनको तो मेडल मिलना चाहिए, जेल नहीं मिलनी चाहिए थी कि टेस्ट भी फ्री होने लगे मोहल्ला क्लिनिक्स में, दवाइयाँ भी फ्री मिलने लगी। कोई थ्रेटनिंग नहीं है, कोई, कोई स्कूल प्रेमिसेस में ये काम नहीं किया, कोई हमने स्कूल गेट पे नहीं बैनर वो लगाकर काम की। बच्चों के भविष्य के लिए एक अच्छे नेता को, जिनकी एक अच्छी सोच है, उनको रिहा किया जाए। कहीं कानून में नहीं है, कानून की धज्जियाँ उड़ रही हैं।
नमस्कार, मैं हूं anant kaushik, आप देख रहे हैं breaking news delhi NCR। हम लोग इस वक्त मौजूद हैं डाबड़ी वार्ड में। मेरे साथ मौजूद हैं डाबड़ी वार्ड से निगम पार्षद tilottama chaudhary। तिलोत्तमा जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तिलोत्तमा जी, सबसे पहले होली की हार्दिक शुभकामनाएं आपको, और क्या कुछ क्षेत्रवासियों को आप शुभकामनाएं देना चाहेंगे?
मैं अपने सभी क्षेत्रवासियों को होली की बहुत बहुत शुभकामना देना चाहूँगी। ये रंगों भरा त्यौहार है, क्षेत्रवासी के जीवन में खुशियों के रंग भरे रहें, यही मेरी कामना है।
तिलोत्तमा जी, अगर मैं बात करूं, मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार किया गया है सीबीआई के द्वारा और लगातार जो रिमांड है उनकी वो जारी है, अभी कल दो दिन की और रिमांड बढ़ाई गई है। ऐसे में क्या लगता है, चूँकि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा ये सवाल उठाया जा रहा है कि मनीष सिसोदिया को जो गिरफ्तार किया गया है आबकारी घोटाले में गिरफ्तार किया है, शराब मंत्री वो हैं, शराब में घोटाला हुआ, आबकारी नीति में घोटाला हुआ, और आप लोग शिक्षा मंत्री के नाते उनका प्रचार प्रसार कर रहे हैं कि शिक्षा मंत्री को गिरफ्तार कर लिया, क्या कुछ कहेंगे?
ऐसा है कि वो हमारे प्रेरणा के स्रोत हैं। आज जो मैं जीत के आई हूँ, kejriwal जी और मनीष सिसोदिया जी, सत्येंद्र जैन जी की जो नीतियाँ रही, स्वास्थ्य की रही, शिक्षा की रही, लोगों ने उसको सराहा है और अपना मैंडेट दिया है, उसी की वजह से हम पार्षद बने हैं। और मनीष सिसोदिया जी की जहाँ तक की बात है, ईडी, सीबीआई सबने उनके घरों पे, उनके पैतृक जगहों पे, उनके रिश्तेदारों के यहाँ पूरे गद्दे फाड़ के, दीवारें तोड़ के पूरी छानबीन कर ली और कुछ नहीं मिला। जिस पे दस हज़ार करोड़ का घोटाले का आरोप है, उसके यहाँ से केवल दस हज़ार रुपये मिले। दस बीस लाख पचास लाख तो मिलने चाहिए थे अगर वो इतना बड़ा उन्होंने घोटाला किया। घोटाला उसी को कहते हैं ना जिसने पैसों का हेरफेर किया हो। तो किसी रिश्तेदार के यहाँ कभी कुछ उनका नहीं निकला है, ठीक है, और उसके बावजूद उनको रिमांड पे लिया गया। अभी ये लोग कहते हैं कि वो आरोपी है। जब तक किसी पर कोई आरोप सिद्ध नहीं हो जाता, हमें अपनी तरफ से सर्टिफिकेट नहीं देना चाहिए।
और वो एक ऐसे शिक्षा मंत्री हैं कि दूर जाने की तो बात ही अलग है, मेरे अपने डाबड़ी वार्ड में उन्होंने एक बेहतरीन स्कूल का उद्घाटन किया है जो वर्ल्ड क्लास स्कूल बनने जा रहा है। हमारे वार्ड के बिल्कुल सटे हुए जनकपुरी वार्ड में अभी स्कूल बन के तैयार हो गया था और मनीष सिसोदिया जी और kejriwal जी आए थे और भव्य स्कूल का एक निर्माण हुआ जिससे कि हमारे क्षेत्र के लोग भी बहुत प्रभावित हैं और सब लोग उनकी प्रशंसा करते हैं उनकी शिक्षा नीतियों को लेकर, इवन कि विदेशों में भी उनकी प्रशंसा हो रही है। तो हम अगर पार्टी Politics से हटके देखें तो कोई व्यक्ति जो शिक्षा के क्षेत्र में इतना बड़ा काम कर रहा है, गरीब बच्चों को भी अमीर बच्चों के बराबरी में लाके खड़ा कर रहा है शिक्षा के स्रोत पे, उनको भी मौका मिलेगा कि वो अच्छे इंजीनियर, डॉक्टर और वो बन सके। उन मतलब एक बेस देने की उन्होंने कोशिश की, तो राजनीति से हट करके उनको तो मेडल मिलना चाहिए, जेल नहीं मिलनी चाहिए थी। और शराब घोटाले की जहाँ तक की बात है कि शराब घोटाले में अगर वो दोषी पाए जाएं तब उनको आरोपी कहा जाएगा, तो अभी से उन पे आरोपी का ठप्पा लगा देना तो मेरे को तो नहीं लगता कि कहीं जायज़ है। और इस चीज़ का हम लोग तहे दिल से विरोध करते हैं। हम पार्टी से
तिलोत्तमा जी, तिलोत्तमा जी, पहले सत्येंद्र जैन, अब मनीष सिसोदिया और आगे संभवतः कैलाश गहलोत जी का शायद नंबर हो सकता है, चूंकि इस तरह की जो चर्चाएं हैं गलियारों में वो हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं आपको लगता है कि जो aam aadmi party के द्वारा शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में जो काम किए गए, उनको बिगाड़ने की, उनको पटरी से उतारने की कोशिश है ये?
ऐसा है, इसका जवाब तो जनता दे रही है और जनता तक असलियत पहुंचने नहीं दी जा रही। तब भी हम लोग आजकल पार्कों में बैठते हैं, कहीं बैठते हैं, जो चर्चाओं का हम लोग भी हिस्सा होते हैं, जो लोगों का सुनते हैं, तो वो लोग कई गरीब लोगों से सुनने को मिला कि पहले डॉक्टर जो है दवाइयाँ लिख देता था, टेस्ट लिख देता था, तो मैडम हम एक आध टेस्ट भी नहीं करा पाते थे, इतने पैसे नहीं होते थे, दवाइयाँ भी आधी ले ली जो बोला कि बहुत ज़रूरी है। और सत्येंद्र जैन जी की नीतियों से इतना फ़ायदा हुआ कि टेस्ट भी फ्री होने लगे मोहल्ला क्लिनिक्स में, दवाइयाँ भी फ्री मिलने लगी और बिल्कुल घर के आसपास कहीं दूर, अ, ट्रांसपोर्ट का भी खर्चा बचा। तो एक ऐसी नीति आई जिसने कि बहुत राहत दी बीमार लोगों को, और पैसा भी बचा, समय भी बचा और इलाज भी हुआ। और उनको जेल में डाल दिया गया, आज तक आरोप सिद्ध नहीं हुआ। उसके बाद शिक्षा के संबंध में, अ, हमारे मनीष सिसोदिया जी वर्ल्ड लेवल पे उनकी प्रशंसा होने लगी, फॉरेनर में भी उनका की चर्चा हुई। तो इसलिए पूरे देश में इनको तो एक मॉडल बना के प्रस्तुत किया जाना चाहिए था कि इनकी कितनी अच्छी सोच है कि किस तरह से टीचरों को ट्रेंड करके बाहर से ट्रेनिंग देके और अपने देश की शिक्षा व्यवस्था दुरुस्त हो।
और जितने अच्छे स्कूल उन्होंने बनाए, जिस तरह से उनका एक सपना था, वो इतने मेहनती व्यक्ति हैं कि सुबह छः बजे से स्कूलों में कभी भी एट रैंडम पहुंच जाते थे स्कूलों का विजिट करने की, बच्चों के डेस्क हैं सही कि नहीं है, टीचर्स टाइम से पढ़ा रहे हैं कि नहीं। मतलब सडनली किसी स्कूल में जाके उन्होंने एक मतलब वो किया, जायजा लिया कि बच्चों की पढ़ाई बढ़िया हो और दुरुस्त हो, तो वो हमारे आइडियल रहे हैं। और
मैंने कहीं ना कहीं पटरी से उतारने की कोशिश है, ऐसा आपका मानना है। हाँ। मैं अगर इसी श्रृंखला में बात करूं, एक कैंपेन जो है वो स्कूलों में चलाया जा रहा है, खासतौर पर जो दिल्ली के सरकारी स्कूल हैं दिल्ली सरकार के, उसके माध्यम से जो बच्चे हैं वो पत्र लिख रहे हैं, I love Manish Sisodia, Manish uncle को जल्दी रिहा कीजिए, इस तरह के जो पत्र हैं। इसी संदर्भ में एक जो वीडियो है आपका वो वायरल हो रहा है और उसके माध्यम से दावा किया गया है कि फोर्सली कहीं ना कहीं इस तरह की जो चीज़ें हैं वो क्रिएट की जा रही हैं और इस तरह का एक परसेप्शन बनाने की कोशिश आप लोगों के द्वारा की जा रही है कि लोग जो बच्चे हैं छोटे उनमें बहुत ज़्यादा लोकप्रियता है मनीष सिसोदिया जी की और सरकार पे दबाव बनाया जा रहा है सीबीआई पे कि वो उनको रिहा करे।
ऐसा है कि बाकी तो मैं कह नहीं सकती, मैं अपनी बात कहना चाहूँगी। सबसे पहले तो मैं उस व्यक्ति से जिसने ये स्टिंग बनाया है उसको कहना चाहूँगी कि उस चीज़ को खुले रूप में दिखाए कि किस माहौल में हम बैठे हुए थे। हम एक पार्क में बैठ के हमने वो काम किया और पार्क में बच्चे सामने से आ रहे थे, जा रहे थे फ्लैटों में, चौराहे पर हम बैठे हुए थे और वहाँ पर ये पॉकेट्स, पॉकेट सात दुर्गा पार्क का हमारा एरिया है और वहाँ डीडीए फ्लैट्स हैं, जनता फ्लैट्स हैं और उसमें एक पार्क है।
और ये कहाँ का है, थोड़ा विस्तार से बता दीजिए।
पार्क में रोड क्रॉस करके वहाँ पर हम लोग बैठे हुए हैं और वहाँ पर कुर्सी रखी, मतलब टेबल एक लगाई है, वो भी लोगों ने अपनी कुर्सियाँ ला के वहाँ पर लगाई है। मैं कुर्सी टेबल कहीं से हायर करके नहीं ले गई थी, तो वहाँ पर लोगों ने अपनी कुर्सियाँ, लोगों ने पानी पिलाया, बिठाया और जो लड़कियाँ स्कूलों से आ रही थी उनको हमने आग्रह किया, थ्रेटनिंग दे के कोई काम नहीं करा, आग्रह किया कि इस तरह से हमारे शिक्षा मंत्री हैं, आप बेटा आप अपना रोल नंबर, नाम और स्कूल का नाम, अलग-अलग स्कूल के बच्चे थे, तो लिखिए और मनीष सिसोदिया जी सरकार से प्रार्थना कीजिए कि मनीष सिसोदिया जी को जेल से रिहा किया जाए। बहुत से बच्चे ऐसे थे जिनको, जिन्होंने खुद कम से कम सौ डेढ़ सौ बच्चों ने वहाँ पे पत्र लिखा। बहुत से बच्चे थे जो कि खुद ही इस चीज़ को जानते थे। कुछ एक बच्चे ऐसे भी थे जिनको ये पूछना पड़ा कि भी मनीष सिसोदिया जी कौन है, तो हमने उनको बताया कि हमारे शिक्षा मंत्री और आप लोगों की शिक्षा की बेहतरी के लिए अच्छा काम कर रहे हैं। उसमें कई जो छोटे बच्चे थे उनकी मदर्स वगैरह बहुत खुशी से हमने दो लाइन कहा कि दिल्ली सरकार से आग्रह कीजिए कि हमारे शिक्षा मंत्री को छोड़ दिया जाए, तो उन लोगों ने पूरे पूरे पत्र लिखे।
और रिक्वेस्ट की कि भी ऐसे शिक्षा मंत्री की हमें ज़रूरत है जो गरीब, क्योंकि जे जे वो वन रूम सेट के वहाँ पर मकान है और वो पेरेंट्स ने मतलब आग्रह किया, तो हमने निवेदन और आग्रह का शब्द इस्तेमाल किया। कोई थ्रेटनिंग नहीं है, कोई कोई स्कूल प्रेमिसेस में ये काम नहीं किया, कोई हमने स्कूल गेट पे नहीं बैनर वो लगाकर काम किया, हमने पार्क में खुले तौर पे ये बैठ के काम किया। और अगर हमारी ऐसी मंशा होती कि हम कोई गलत काम कर रहे हैं तो हम ज़रूर छुप के करते, पर अफसोस है कि किसी ने उसकी स्टिंग बनाने की कोशिश की। अच्छा होता कि अगर पूरा वीडियो दिखाते तो लोगों के सामने आता कि ये अपने पार्टी के उस नेता के लिए समर्पित है और उस नेता के लिए काम कर रही हैं और चाह रही है कि वो शिक्षा मंत्री हमारे बीच में रहें और दिल्ली की शिक्षा को दुरुस्त करें। और जब तक उन पे कोई आरोप सिद्ध नहीं होता उनको आरोपी कहना उचित बात नहीं है।
तिलोत्तमा जी, लगता है कि इस तरह के जो अभियान पार्टी के द्वारा जो चलाया जा रहा है, इससे कुछ खास फर्क पड़ेगा? जो सीबीआई है उसके नज़रिए में बदलाव आएगा और जितने सारे ये पत्र अब पूरी दिल्ली से इकट्ठा होंगे, आप लोगों का आगे प्लान ऑफ एक्शन क्या होगा? क्या ये सारे पत्र सीबीआई के सुपुर्द किए जाएंगे या फिर आप जाके पीएमओ में इनको देंगे?
ऐसा है कि हम लोग गांधी जी को मानते हैं, हम लोग संविधान को मानते हैं, अंबेडकर जी को मानते हैं, हम लोग की पार्टी भगत सिंह के रास्ते पर चलती है, तो हमारा आग्रह ही हो सकता है। पावर में तो अभी वो लोग बैठे हैं सुप्रीम पावर में, तो हम तो निवेदन और आग्रह ही कर सकते हैं और कि बच्चों के भविष्य के लिए एक अच्छे नेता को, जिनकी एक अच्छी सोच है, उनको रिहा किया जाए। और कोई हम लोग कोई हंगामा तो कर नहीं रहे हैं और शांति और किसी गलत ढंग से नहीं किया। इस चीज़ को मैं अभी दोबारा आपके माध्यम से कहना चाहूँगी कि मतलब किसी से कोई थ्रेटनिंग दे के और कोई ऐसी चीज़ नहीं, किसी प्रिंसिपल किसी टीचर पे कोई दबाव नहीं बनाया, किसी से चर्चा भी नहीं की कि आप लिखवा दो, ऐसी कोई बात नहीं है।
तिलोत्तमा जी, आप पूर्व में भी काउंसलर काउंसलर रही और वरिष्ठ जो है सदस्य हैं निगम की। ऐसे में जो इस बार दंगल लंबा चलता रहा, एक डेढ़ महीने जो रस्सा कसी चली आप भारतीय जनता पार्टी और आप लोगों के बीच में, और कुछ दृश्य ऐसे आए जो बड़े अशोभनीय थे, कोई चप्पल, जूते, माइक ये सब उठा के फेंकना, मारपीट करना, कुछ लोगों को चोटें भी आई इस दौरान निगम पार्षदों को। असल में बवाल क्या हुआ था और क्या लगता है किस रणनीति के कारण किया गया, और आगे चूंकि अभी इस स्टैंडिंग कमेटी का जो चुनाव है वो अधर में लटका हुआ है, जो मामला है वो सुप्रीम कोर्ट में है, आगे की रणनीति क्या होगी और क्या लगता है कब तक निगम की जो स्टैंडिंग कमेटी है उसका गठन हो पाएगा?
आप खुद पत्रकार हैं और आए दिन पब्लिक के बीच में रहते हैं, मुझसे तो बहुत बेहतर आप जानते हैं कि कोई भी इलेक्शन होता है तो पंद्रह दिन तक सारी बॉडी फॉर्म हो जाती है, शपथ ग्रहण हो जाता है, ताकि दिल्ली का काम ठीक से चल पड़े। दिल्ली एक बहुत बड़ी सिटी है और पूरी देश की राजधानी है, इसमें सुचारू रूप से काम का चलना भी बहुत ज़रूरी है। उसके पहले मेयर के चुनावों को बार बार डिले करना अशोभनीय है। उसके बाद जब जनता ने मैंडेट दिया कि आम आदमी की सरकार बने, पंद्रह साल से बीजेपी की सरकार थी, तो इसमें क्या दिक्कत है? जेन्युइनली बनना ही चाहिए था मेयर आम आदमी का और डिप्टी मेयर और स्टैंडिंग कमेटी। फिर उसमें पहली बार जो हंगामा हुआ वो इसलिए हुआ कि एलजी के द्वारा मनोनीत पार्षदों को पहले शपथ दिलाई गई, कहीं कानून में नहीं है, कानून की धज्जियाँ उड़ रही हैं, तो पहले उनको शपथ दिलाई गई, फिर कहा गया कि तीनों वोटिंग इकट्ठे करेंगे, उसमें इनको भी राइट दिया जाएगा, जिसके लिए एल्डरमैन को भी राइट दिया जाएगा वोटिंग का मेयर डिप्टी मेयर में। तो उसके लिए सुप्रीम कोर्ट से फिर आदेश हम लोग लेकर आए तो दोबारा उनको मना कर दिया गया क्योंकि कानून में नहीं था। फिर इन्होंने गलत तरीके से जो मनोनीत पार्षद हैं उनका गठन किया, जिसमें कि उन्होंने तीन जगह जोनों में स्टैंडिंग कमेटी के मेंबर इनके हो जाएं, इस हिसाब से गलत तरीके से उनको बनाया। चलिए कोई बात नहीं है, उनकी सरकार है, वो कुछ भी कर रहे हैं। उसके बावजूद जब स्टैंडिंग कमेटी का इलेक्शन हो गया, बहुत शांति से हो गया, और उसमें एक वोट एक वोट जिस पे कि मेयर को डाउट था कि ये ठीक नहीं है, उन्होंने अपनी बात रखी कि भी उस वोट को हम काउंट नहीं करेंगे। एक वोट की बात थी, जब हम इनकी सारी बातें मान रहे हैं तो उस वोट के चक्कर में इन लोगों ने जब मेयर अपना रिजल्ट सुनाने लगी तो इन लोगों ने हमला किया मेयर पे। बीजेपी वालों ने जाके मेयर पे भाग के हमला किया। इतने कमांडोज और पुलिस होने के बाद वो लोग जान के हमारी मेयर को नहीं बचा पाए। प्रेमिसेस में मेयर के कुर्सी के पास उसकी कुर्सी को तोड़ दिया गया। मेयर तो भाग गई हमारी, लेकिन उसके प्रोटेस्ट में हमारे कार्यकर्ता भी आम आदमी के सारे गए। और जब झगड़ा चलता है तो फिर तो दोनों तरफ बराबर का होता है, पूरी तरह हुआ। उसमें लोगों ने सेब, बोतलें, अशोभनीय दृश्य रहे जो कि आज तक पंद्रह साल तो मतलब हम भी रहे हैं, तो ये अशोभनीय दृश्य बहुत शर्मिंदगी के दृश्य हैं। जिस जनता ने भी चुन के भेजा है अपने नेताओं को, वो काम करने के लिए भेजा है, अपनी पॉलिसीज़, अपने क्षेत्र की समस्याओं को बताने के लिए भेजा है, उसकी बजाय उनको वहाँ पर झगड़ा करना पड़ रहा है, तो ये सब बहुत अशोभनीय बात है। अगर ठीक से बीजेपी की मंशा है कि इस बार जनता ने उनको जिताया है, आम आदमी को जिताया है, kejriwal जी को समर्थन दिया है, तो kejriwal जी की सरकार बनने दी जाए और शांति से सारे काम होने चाहिए, तो जो कि नहीं हो पा रहे हैं और बार-बार सदन में इतना हंगामा हो रहा है, इसकी हम भी निंदा करते हैं, बहुत अशोभनीय है। अब दोबारा कोर्ट में मामला है, जो कोर्ट का आदेश होगा वो हम लोग पालन करेंगे।
तिलोत्तमा जी, निगम के जो बड़े अधिकारी हैं, क्या वो सहयोग कर रहे हैं आपकी पार्टी को, आपकी मेयर को? क्योंकि इस तरह की खबरें हैं कि वो लोग जब जब ये अपना जो कार्यभार है उसको संभालने पहुंची तो उस दिन विश करने कई अधिकारी नहीं पहुंचे। तो ऐसे में क्या लगता है कि एलजी के जरिए कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की कोशिश है कि निगम को अभी भी कंट्रोल में करके रखा जाए, इसलिए अधिकारी सहयोग नहीं कर रहे?
इस बात में कोई झूठ नहीं है, बिल्कुल सत्यता है। हमारी मेयर ने जो भी चीज़ किया, कोई भी अधिकारी उनको सपोर्ट नहीं कर रहा था, वो तो हमें सामने ही लग रहा था। विपक्ष विरोध कर रहा था तो उसका काम है विरोध करना, लेकिन ऑफिसर्स पे भी पूरा प्रेशर है ऊपर से, वो लोग पूरा सहयोग नहीं कर रहे हैं।
ऐसे में आगे पाँच साल कामकाज कैसे करेंगे आप लोग?
हमें अपने kejriwal जी पे विश्वास है। उन्होंने हमें अभी मीटिंग में बुलाया था और हमें कहा कि हमने कहा कि सर हम कैसे काम करेंगे, स्कूलों की स्थिति बहुत बदतर है, डिस्पेंसरीज पूरी टूटी फूटी पड़ी हैं और बारात घरों का बुरा हाल है, एमसीडी से अगर हमें फंड नहीं मिलेगा और झगड़े झंझट में रह जाएंगे। तो kejriwal जी ने विश्वास दिलाया है कि पहले अगर 80 की स्पीड से हो रहा था तो मैं करवाऊंगा काम। क्षेत्र हम लोग पूरी कोशिश करेंगे कि क्षेत्र का काम हो और आप लोगों को दिक्कतें नहीं आने देंगे, एमसीडी काम करेगी।
चलिए अंत में सवाल लेता हूँ, क्षेत्र के क्या आपके क्या हाल हैं, चूँकि अब शपथ भी हो गई, आपको जो मेयर हैं वो भी मिल गए, तो अब कहीं ना कहीं चूँकि विधायक भी आपके हैं अब इस, इस बार, तो ऐसे में जो डबल इंजन की आप लोगों की सरकार है उससे कितना विकास डाबड़ी वार्ड में होगा, क्या कुछ योजनाएं इस दौरान बनी हैं, क्या कुछ बातें हुई हैं, क्या कुछ पाइपलाइन में है?
ऐसा है कि बहुत खुशी की बात है, सबसे बड़े मेरे लिए गर्व की बात है कि हमारी पार्टी का MLA हमारे साथ है और पूरा तरह से हमें कोऑपरेट कर रहे हैं। हमारे पास फंड नहीं होने की भी हमें कोई ऐसी कमी महसूस नहीं होती। और जीतने के बाद जो उन्होंने रोड कटिंग का पैसा एमसीडी को दिया था, उसके द्वारा दुर्गा पार्क में रोड निर्माण का काम शुरू है। डाबरी गांव में भी अभी होली के 2-4 दिन बाद हम उद्घाटन करने जा रहे हैं। और हमारे विधायक जी ने D, D S I D C से, फ्लड से, सभी डिपार्टमेंट से फंड लेकर के पूरे क्षेत्र में युद्ध स्तर पे काम शुरू कर रखा है, जहां पीएनजी की लाइट लाइनें पड़ रही हैं, पानी की पाइपलाइन नए सिरे से पड़ रही है, सीवर की लाइन पड़ रही है। और उसके बाद जहाँ जहाँ ये चीज़ कंप्लीट होती जा रही है वह रोडों का निर्माण साथ के साथ रोड नाली गलियों का निर्माण होता जा रहा है। और फिर क्षेत्र में घूमते हुए हम उन जगहों का भी जायजा ले रहे हैं जहाँ पर कि पतली गलियों में एक दो जगह सीवर की लाइनें छूट गई हैं या पानी की पाइपलाइन अभी भूल गए हैं डालना, तो उन सब जगहों के भी एस्टीमेट हम लोग अफसरों के साथ घूम के बना रहे हैं। और बाकी जो एमसीडी के काम हैं, हमने अपने दो स्कूल हमारे अंडर आते हैं जिसमें दो दो पाली में स्कूल चलता है, तो उसका पूरा जायज़ा लेके पेन ड्राइव में हमने पूरी वो बना ली है कि भी किस तरह की स्कूल की स्थिति है और हम कैसा बनाना चाहते हैं। अपने बारात घर को पूरा दिखा के हमने वो बनवा लिया है, फाइलें हमारी बनी रखी हैं। जैसे ही हमें फंड का प्रावधान मिलेगा तो उस समय हम स्पीड से इस कामों को कर पाएंगे, तब हमें घूमने जाने की ज़रूरत नहीं होगी। डिस्पेंसरी का भी हमने कर लिया है।
और बाकी जनता ने सहयोग दे के जिताया है, तो पूरी कोशिश होगी कि बढ़िया से बढ़िया काम करें।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुभकामनाएं।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, हमारी बातों को जनता तक पहुंचाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
tilottama chaudhary को आपने सुना, तमाम जो विषय थे, चाहे दिल्ली सरकार के विषय हों, शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी का विषय हो या फिर एमसीडी में हुए हंगामे का, सभी विषयों पर तफसील से जानकारी देती हुई और बताती हुई आखिर इन सभी विषयों के पीछे पूरा माजरा क्या है, पूरी सच्चाई क्या है। सहयोगी विजय त्यागी के साथ मैं anant kaushik.